हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? कैसे हो, केम छो? सर हम बढ़िया हैं, आप कैसे हो सर? मैं भी बहुत अच्छा हूँ, पूछने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। ठीक है, तो चलिए, है ना, बिना समय व्यर्थ किए, नष्ट किए, है ना, राइट, बढ़ते हैं अपने इस प्रोजेक्ट की तरफ जिसका नाम है business study the surgical strike. अपनी आंखें बिल्कुल इस सोल्जर की तरह टारगेट पे रखिए जो बहुत जल्द आपको मिलने वाला है एग्जाम में। ठीक है ना, मैं आपका होस्ट और बहुत ही बढ़िया दोस्त, है ना, प्रोड्यूसर डायरेक्टर हाजिर है फिर से। तो एक बार मुस्कुराइए क्योंकि आप मेरे चैनल पर हैं और हमने पिछली क्लास में पढ़ा था सलमान खान की कहानी, है ना, पिक्चर का नाम आपने लिख के बताया, मुझे भी याद आ गया। ठीक है ना, मुझसे शादी करोगी और मुझसे शादी करोगी, ठीक है, यही पिक्चर का नाम था। ठीक है, अक्षय कुमार भी था, है ना, समझ में आई बात। ठीक है, तो अब आज का टॉपिक है इसी गाना गाने के साथ साथ, ठीक है, कि भैया capital structure क्या होता है। Capital structure तो देखिए, मजेदार सी बात मैं तुम्हें बताता हूं, तो आपको एक बात कहानी पूरी समझ में आएगी capital structure होता क्या है। बैलेंस शीट तो सभी बनाना जानते हो, है ना, अभी मैं बोल देना हमें नहीं पता बैलेंस शीट कैसे बनती है, ठीक है, नलायक हो, फिर मैं बता दूंगा फिर, ठीक है ना, बैलेंस शीट कैसे बनती है। तो सुनो, जब हम बैलेंस शीट बनाते हैं, वो बैलेंस शीट ही क्या जो मैच हो जाए, है ना। कभी कभार तो क्या होता था, जब बैलेंस शीट स्कूल में मैच हो जाती थी ना, तो खुद के ऊपर शक होता था, अब ये मैच कैसे हो गई, जरूर कुछ ना कुछ गलती की है। और अगर बैलेंस शीट मैच ना हो तो लगता था अब भैया क्वेश्चन बिल्कुल सही है, एक आध तो शगुन का बनता ही है ऊपर नीचे। ठीक है, एक रुपए की बड़ी दिक्कत होती थी भैया हमारे साथ। तो अब भैया हुआ क्या, बैलेंस शीट बनाते हैं तो देखो, है ना, वर्टिकल वैल्यू तो मतलब तुम तुम्हें पता ही है, मैं टी फॉर्मेट की बता रहा हूँ ताकि आसानी से समझा जा सके। इस साइड हम लिखते हैं बैलेंस शीट के ऊपर पहले कैपिटल, है कि नहीं बात, और फिर लिखते हैं क्या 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 क्या, फिर लिखते हैं हम डेट, उधारी, long term liability, short term liability, फिर नीचे करंट एसेट्स आया था ना, समझ गए ना, करंट एसेट्स अभी लिख नहीं रहा मैं ना, राइट। तो अब कैपिटल मैं लेता हूं मेनली, मोटा मोटा अगर मैं कैपिटल की बात करूं तो मोटी मोटी चीज में कैपिटल में क्या ले रहा हूं, इक्विटी और प्रेफरेंस लेता हूं। तो मान लो इक्विटी आ गया, प्रेफरेंस आ गया और रिटेन अर्निंग आ जाती है। डेट में क्या आता है, डेट में आता है डिबेंचर्स, है ना, और मेरा बैंक का लॉन्ग टर्म वगैरह लोन वगैरह आ जाता है, ये चीजें आती हैं। अब ये जो टॉपिक है ना हमारा capital structure, right, capital structure topic ये कहता है कि जब भी मैं कोई अपनी कंपनी खोलूं, ठीक है ना, तो मुझे ये डिसाइड करना होता है या मुझे ये सोचना होता है कितना कितना इक्विटी लूं, है ना, और कितना बैंक से उधार ले लूं, कितना कितना, ये रेशियो। अगर बिल्कुल अकाउंट्स की भाषा में बोलूं तो ये रेशियो डिसाइड करना, ये रेशियो डिसाइड करना कि कितना बैंक से लेना चाहिए और कितना इक्विटी से लेना चाहिए। इसी रेशियो को डिसाइड करने को हम क्या नाम देते हैं, इस प्यार को क्या नाम दूं, तो इस प्यार को हम क्या नाम देंगे, इस प्यार को हम नाम देंगे capital structure, राइट। अभी मैं आपको हिंदी में दिखवा देता हूं। अब देखो कितना मैं इक्विटी से लूं, राइट, इसको मैं बोलता हूं प्यार से ओनर्स फंड। क्या बोलूंगा? ओनर, घर वालों का ओनर्स फंड, ठीक है। और कितना मैं ये सोच रहा हूं कि बैंक से कितना लोन ले लूं, ठीक है, तो इसे मैं क्या बोलूंगा, बोरोड फंड। क्या नाम दूंगा इसे मैं, इस प्यार को नाम दूंगा बोरोड फंड, उधार लिया। तो अगर मैं बिल्कुल हिंदी में बात करूं तो capital structure मींस, है ना, capital structure मींस कितना पैसा इक्विटी से लें, यानी इक्विटी शेयर इशू करके लें, और कितना पैसा बैंक से लोन या डिबेंचर, बैंक का लोन या डिबेंचर से लें। और ये तुम पहली बात ये पढ़ चुके हो, इक्विटी से लेते हैं तो क्या देना पड़ेगा, डिविडेंड देना होगा, और बैंक का लोन लेते हैं तो आमिर खान के पिताजी की तरह इंटरेस्ट देना पड़ेगा, राइट। तो capital structure मींस कितना पैसा इक्विटी से और कितना पैसा बैंक के लोन से लें, इसी रेशियो को डिसाइड करना होता है ना, राइट। तो कितना कितना कहां से लें, इसी रेशियो को हम कितना कहां से, इसी रेशियो को ही हम capital structure बोलते हैं, राइट। और इसको अकाउंट्स की भाषा में अगर बोलूं ना, तो अकाउंट्स की भाषा में अगर मैं बोलूं capital structure is equal to debt equity ratio, ये तो capital structure का रेशियो है, राइट। अब देखो डेट इक्विटी रेशियो, अगर मैं तुमसे बोलूं मेरा डेट इक्विटी रेशियो है टू is to one, तो बताना जरा इसका मतलब क्या है। इसका फॉर्मूला होता है डेट अपॉन इक्विटी। अब तो, तो रट ही लिए होंगे तुम, डेट अपॉन इक्विटी, इसका मतलब होता है डेट अपॉन इक्विटी। तो टू is to one का मतलब क्या हुआ, टू is to one का मतलब हुआ कि अगर मेरी डेट, अगर मेरे डेट चार करोड़ रुपए हैं तो मेरी इक्विटी मात्र दो करोड़ रुपए है, राइट। या अगर मैं ऐसे बोल दूं, अगर मेरी इक्विटी एक लाख रुपए है तो इसका मतलब मेरी बैंक की उधारी और मैंने जो डेट ले रखे हैं वो दो लाख ले रखे हैं। यानी कि इस कंपनी जिसका डेट इक्विटी रेशियो आप पढ़ते हो, इसका मतलब ये इस कंपनी ने उधार ज्यादा ले रखा है बैंक से और इक्विटी कम, यानी कि ये कंपनी का capital structure उधारी पर ज्यादा चलता है और वो इक्विटी कम इश्यू करते हैं। ऑब्वियसली बात है, कंट्रोल अपने पास रखना चाहते होंगे, है ना, जस्ट लाइक रिलायंस मुकेश अंबानी। तो ये होता है डेट इक्विटी रेशियो ही हमें क्या होता है, capital structure रेशियो होता है। दूसरा रेशियो भी होता है, है ना, जो हमें बताता है debt upon debt plus equity.
ठीक है, यानी कि मान लो जैसे डेट अपॉन डेट दो है और इक्विटी है, तो यानी डेट प्लस इक्विटी कितना हो गया तीन। तो टोटल फंड मेरे पास कितने हो गए, टोटल फंड डेट और इक्विटी मिला के टोटल, है ना। यहाँ पे अगर देखो तो मेरा ओनर्स फंड और बोरोड फंड मिला के मेरे पास कितने हो गए, तीन हो गए, राइट। जिसमें से डेट कितना है, जिसमें से डेट मेरा दो है। तो इस रेशियो से भी आप पता लगा सकते हो किसी बंदे का capital structure कितना है। अगर मैं आपको ये छुपा दूं, है कि नहीं बात, अगर मैं आपको डेट इक्विटी रेशियो छुपा लूं और मैं बोलूं कि भैया मेरा capital structure इससे डिसाइड करो कि टू अपॉन थ्री है debt upon debt plus equity, तो इसका मतलब क्या हुआ, टोटल मेरे पास डेट प्लस इक्विटी तीन है, जिसमें से दो डेट है, तो नलायको इक्विटी कितनी हुई, इक्विटी मेरी बैठी एक। तो मैं दूर से देख के बता सकता हूं, राइट, दूर से देख के, है कि नहीं बात। दूर से देखा तो अंडे उबल रहे थे, पास जाके देखा तो गंजे उछल रहे थे, है कि नहीं बात। ऐसे ही बचपन की यादों की तरह दूर से बता सकता हूं कि इसके हिसाब से तीन अगर टोटल फंड है, दो डेट है, दो डेट है और टोटल तीन है, तो इक्विटी मेरी कितनी बची, एक। तो इसी को हम क्या बोल देते हैं, डेट इक्विटी रेशियो, राइट। तो जो बात मैंने तुम्हें बताई यही इतनी गहराई की बात है, कोई टेंशन वाली बात नहीं। अब आप समझ चुके हैं पूरा कॉन्सेप्ट, यकीन ना आए तो पढ़ के देख लो, ठीक है। देखो क्या लिखा है, मेनली हम बिजनेस में दो चीजों का ही इस्तेमाल करते हैं, याद आ रहा है, एक ओनर्स फंड, एक बोरोड फंड, यानी कि एक इक्विटी और एक डेट। ये लिखी है बात, इक्विटी और डेट यानी ओनर्स फंड और बोरोड फंड। ओनर फंड में क्या होता है, equity, preference, reserve and surplus. Borrowed fund में क्या होता है, लोन, डिबेंचर, पब्लिक डिपॉजिट, है कि नहीं बात। तो capital structure क्या है, ये है capital structure is the mix, ये याद करना है, तो mix between owners and borrowed fund, ये है खतरनाक बात। इसको रेशियो में बात करें तो डेट इक्विटी रेशियो, ये बात बचपन की यादें हैं, है कि नहीं बात। वो भीगी भीगी यादें, वो लम्हे, वो बातें कोई ना जाने, है कि नहीं बात। लेकिन तुम जानते हो कि कॉस्ट डेट की कम होती है और डेट चीपर होता है, बट रिस्की ज्यादा होता है। ये बात हम पहले पढ़ चुके हैं, दोबारा रिपीट करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब मुद्दे की जो बात आती है, मुद्दे की बात आती है, वही एक बहुत ही बढ़िया सी टेबल बनाएंगे कि ऐसे कौन कौन सी बातें हैं जिसके ऊपर मैं ध्यान रखूंगा। अपने पापा को आप ये बताओगे, पापा अपने बिजनेस के लिए हमें डेट लेना चाहिए ज्यादा या इक्विटी ज्यादा लेना चाहिए, है कि नहीं बात। इन बातों का अगर हमें ध्यान रखना है, राइट, तो हमें एक फिर से एक बहुत बढ़िया सी टेबल बनाता हूँ, राइट। तो चलिए, है ना, शुरू करते हैं। Ten ten. अब पहली अगर बात देखें, ठीक है, अगर पहली अगर आप बात देखोगे तो पहला ही पॉइंट क्या लिखा है, पहला पॉइंट लिखा है हमारा कैश फ्लो पोजीशन, ठीक है, राइट। तो यहां मैं बताता हूं कि मुझे डेट ज्यादा लेना चाहिए, दिख रहा है ना? हाँ सर बिल्कुल साफ साफ दिख रहा है, साफ साफ, या फिर इक्विटी ज्यादा लेना चाहिए, ठीक है, डेट ज्यादा लेना है या फिर इक्विटी ज्यादा लेना है, ठीक है जी। तो अगर मैं ये वाली बात बताऊं तो सबसे पहला पॉइंट हमारा आता है कैश फ्लो पोजीशन, ठीक है, कैश फ्लो पोजीशन। तो फिर से वही कहानी है, एक राजा और एक रानी है, ठीक है। कैश फ्लो पोजीशन मैं अज्यूम कर रहा हूँ बहुत ही बढ़िया है, बहुत ही मस्त चल रही है एकदम, है ना, पैसा बहुत है, राइट, पैसे की कमी नहीं है, ठीक है। तो कैश फ्लो पोजीशन बहुत बढ़िया है। अगर भैया कैश फ्लो पोजीशन आपकी बहुत अच्छी है, तो मैंने बात, आपके पास इतना पैसा है कि आप क्या कर सकते हो, ये सारी चीज़ें आप बिजनेस ऑपरेशन के पैसे तो फिक्स है ना, इसके लिए पैसा है आपके पास, राइट, और आप ये ऑब्लिगेशन ही पूरी कर सकते हो इंटरेस्ट वगैरह की भी, ठीक है ना, राइट। तो जो भी फ्यूचर में अगर आप पैसा लगा रहे हो तो आपके पास क्या होना चाहिए, आप क्या लेंगे, वही कहानी है सर, मैं डेट ज़्यादा लूंगा, इक्विटी कम लूंगा या नहीं लूंगा, ठीक है, सिंपल सी बात है, सिंपल सिंपल सिंपल। अगली बात आती है इंटरेस्ट कवरेज रेशियो। क्या है हमारे पास? Interest coverage ratio. अब देखो अगर तुम रेशियो वाला चैप्टर पढ़ोगे तो रेशियो वाले चैप्टर में बहुत सारे ना ऐसे वर्ड आते हैं, कवरेज, कवरेज रेशियो। अब मुझे होता है अगर मुझे किसी चीज को कवर करना है, ठीक है ना, अगर मुझे किसी चीज को कवर करना है, मान लो चादर से कवर करना है, मान लो रुमाल से कवर करना है, मुझे ये मार्कर कवर करना है, ठीक है। अब मैं तुम्हें जादू दिखाऊंगा, जादू जादू जादू, ठीक है। अब मुझे मान लो ये रुमाल से इसको कवर करना है, तो मुझे बताओ कि इस मार्कर को रुमाल के ऊपर रखूं या रुमाल के नीचे रखूं, राइट, कवर करने के लिए। तो भैया सारे बच्चे चीख चीख के बोलेंगे कि भैया अगर किसी चीज़ को कवर करना है सर तो उसके ऊपर चादर या रुमाल चढ़ा दो तो कवर हो गया, नहीं हो गया? अब तुम्हें पता नहीं लग रहा अंदर क्या है। तो इसका मतलब मैंने रुमाल के अंदर, है ना, क्या कवर कर दिया, मैंने रुमाल के अंदर एक मार्कर को कवर कर दिया, ठीक है। ये देखो, ये रहा, टुई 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 टुई, ये रहा, ठीक है ना, कवर हो गया, नहीं हो गया। ऐसे ही रेशियो वाला चैप्टर याद करना है हमें। अगर अगर मुझे किसी भी रेशियो में किसी चीज को कवर करना है तो जिसको कवर करना है वो रुमाल के नीचे है ना, और जिससे कवर करना है वो रुमाल के ऊपर। तो जिसको कवर करना है, अब बताओ यहां किसको कवर करना है, यहां मुझे मार्कर यानी इंटरेस्ट को कवर करना है, तो इंटरेस्ट होना चाहिए रुमाल के नीचे। तो जिसको कवर करना होता है उसे इस चादर और रुमाल के नीचे रखो। इंटरेस्ट को कवर करना है तो इंटरेस्ट कहाँ आएगा, नीचे। याद होगी ना बात, राइट। यही तो कमाल की बात है। इससे पता क्या होगा, अब आप जितने भी कवरेज रेशियो है आसानी से चुटकियों में याद कर लेंगे, क्योंकि मुझे जिसे कवर करना पड़ता है उसे मुझे नीचे रखना पड़ता है। तो मैंने इंटरेस्ट को कवर करना है, इंटरेस्ट को नीचे रखा। अब मुझे इंटरेस्ट को जब मैंने नीचे रखा तो ऊपर किस किस से कवर करना है, यानी इंटरेस्ट को कवर किया जाता है earning before interest and tax. Accounts की भाषा में आप पीबीआईटी बोलते हो, profit before interest and tax, ताकि इतना प्रॉफिट तो मैं कमा लूं कि टैक्स भी देकर इंटरेस्ट भी देकर, है ना, पैसा निकाल सकूं। तो इसलिए इंटरेस्ट कवरेज रेशियो होता है ईबीआईटी अपॉन इंटरेस्ट। अब मैं अज्यूम कर रहा हूं ईबीआईटी अपॉन इंटरेस्ट आपका हाई है, यानी ईबीआईटी तो है आपकी मान लो चार और इंटरेस्ट है एक। इसका मतलब आप इतना प्रॉफिट कमा लेते हो, इतना प्रॉफिट कमा लेते हो कि चार करोड़ कमाकर आप एक करोड़ का ब्याज दे सकते हो। तो जितना ज्यादा E B I T upon interest ratio high होगा उतना आपके पास पैसा ज्यादा होगा। तो मुझे क्या ज्यादा लेना चाहिए, मुझे डेट ज्यादा लेना चाहिए, इक्विटी कम लेना चाहिए। बात समझ में आ चुकी होगी, बिल्कुल घुटनों तक पहुंच चुकी होगी, घुटने चीख चीख के क्या है, ये वाली बात समझ में आ गई, इंटरेस्ट कवरेज रेशियो। फिर अगला आता है हमारा रेशियो जिसका नाम है debt service coverage ratio. Debt service coverage ratio फिर से कवर करना मुझे किसको, डेट की सारी सर्विस को कवर करना। इसका मतलब समझो, कवर करना है चादर के नीचे या रुमाल के नीचे, इन सब को डेट सर्विस को कवर करेंगे, उस रेशियो को बोलते हैं डेट सर्विस कवरेज रेशियो। अगर मैं तुम्हें देखूं इंटरेस्ट कवरेज रेशियो में एक कमी है बहुत बड़ी, है ना, राइट, कि जब मैं इंटरेस्ट कवरेज रेशियो की बात करता हूं तो इंटरेस्ट कवरेज रेशियो मुझे सिर्फ इंटरेस्ट को कवर कराता है कि आप इतना पैसा कमा लो कि इंटरेस्ट ब्याज कवर हो जाए, इंटरेस्ट इंटरेस्ट कवर हो जाए। भैया इंटरेस्ट तो कवर हो जाए, लेकिन आमिर खान के पिताजी तो ये बोल रहे हैं भाई साहब इंटरेस्ट तो कवर कर लिया मैंने, लेकिन उसका प्रिंसिपल मूल है ना भैया, प्रिंसिपल अमाउंट कौन कवर करेगा? प्रिंसिपल और इंटरेस्ट तो बैंक तो दोनों मांगता है, या बैंक से लोन लेने के बाद सिर्फ बैंक से इंटरेस्ट इंटरेस्ट मांगेगा? बैंक क्या मांगेगा? बैंक तो प्रिंसिपल ही मांगेगा। तो debt service ratio interest coverage ratio की कमी को दूर करता है। डेट सर्विस रेशियो क्या है? अब मान लो एज्यूम कर रहा हूं ये भी बहुत हाई है, डेट सर्विस रेशियो है three upon one, three is to one, right, ये भी बहुत हाई है। आपके पास इतना पैसा पड़ा है कि आप इंटरेस्ट भी कवर कर लेते हो, प्रिंसिपल भी कवर कर लेते हो। तो डेट सर्विस रेशियो पहले मैं आपको लिखवा देता हूँ, ठीक है ना, ताकि आप कंफ्यूज ना हो कि भाई डेट सर्विस रेशियो क्या होता है।
ठीक है, तो डेट सर्विस रेशियो लिखते हैं, क्या होता है डेट सर्विस रेशियो। ठीक है, डेट सर्विस कवरेज रेशियो होता है profit after tax plus depreciation plus interest, profit after tax यहाँ था ना earning before interest and tax, यहाँ मैंने प्रॉफिट लिया आफ्टर टैक्स, यहाँ बिफोर इंटरेस्ट एंड टैक्स था, याद रखना है बात। प्लस डेप्रिसिएशन, क्योंकि डेप्रिसिएशन एक ऐसा खर्चा होता है आप जानते हो नॉन कैश, कैश तो मेरे पास है पर वो खर्चा एक ऐसा है जिस जिसमें जेब से कैश नहीं आता, वो तो वैल्यू डाउन हो जाती है ना एसेट की। इंटरेस्ट प्लस कोई भी अदर नॉन कैश एक्सपेंस, बिल्कुल डेप्रिसिएशन की तरह, ठीक है ना। उसे किससे कवर करेंगे, उसे आप कवर करेंगे, है ना, चादर के नीचे रुमाल है, रुमाल के नीचे क्या आएगा, डेट सर्विस को कवर करना है। तो बताओ कौन सी चीज नीचे कवर करनी है, एक तो भैया डेट का प्रिंसिपल अमाउंट, एक तो इंटरेस्ट कवर करना है प्लस प्रिंसिपल अमाउंट, तो इंटरेस्ट भी कवर हो जाए और इंटरेस्ट भी चला जाए, प्रिंसिपल भी चला जाए, राइट, उनके लिए मेरे पास इतना पैसा यहां से होना चाहिए। और एक चीज और उन्होंने कवर कर दी कि बहती गंगा में हाथ धो लो, प्रेफरेंस वाले भी ना रोने लगे, इसलिए प्रेफरेंस डिविडेंड भी। इस रेशियो का मतलब समझो क्या है, इस रेशियो का मतलब, इस रेशियो का मतलब है कि मुझे बैंक का इंटरेस्ट भी देना है, मुझे बैंक का प्रिंसिपल भी देना है। यहां सिर्फ इंटरेस्ट इंटरेस्ट की बात थी, तो दोनों चीजें देनी है, साथ में प्रेफरेंस वालों का डिविडेंड देना है, याद रखना प्रेफरेंस उनका डिविडेंड देना है। इन तीनों को कवर करने के लिए मेरे पास इन सबको मिला के पैसा होना चाहिए। तो मेरा यही रेशियो बैठ रहा है थ्री अपॉन वन, यानी profit after tax, depreciation, interest, non cash expense मिला के तीन करोड़ है मेरे पास, और इंटरेस्ट प्रिंसिपल प्रेफरेंस डिविडेंड मुझे सिर्फ एक करोड़ देना है, तो थ्री टू वन है, यानी रेशियो मेरा बहुत बढ़िया है। अगर रेशियो मेरा बहुत ज़्यादा बढ़िया है और इतना हाई है तो बताओ मुझे क्या लेना चाहिए, तो मुझे डेट की तरफ ज़्यादा जाना चाहिए, राइट, और इक्विटी मुझे कम लेनी चाहिए अपने capital structure में, राइट। तो आप डेट ज़्यादा हाई लेंगे और इक्विटी कम लेंगे। I hope बात समझ में आ गई होगी, डेट सर्विस कवरेज रेशियो। फिर आता भैया R O I, return on investment, R O I, right. तो चौथा चौथा पॉइंट क्या हमारा सर, चौथा पॉइंट निकल के आया हमारा कौन सा, R O I, return on investment. अब बताओ आर ओ आई का फॉर्मूला क्या होता है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट। अब इन्वेस्टमेंट का मतलब होता है मेरा कि पैसा मैंने कहाँ लगाया, तो बच्चों को लगता है इन्वेस्टमेंट का मतलब पैसा कहाँ लगाया, तो मैं फिक्स एसेट्स के बारे में बात करता हूँ। नहीं, पैसा जहां लगाया है वहां पैसा लगाने के लिए पैसा कहाँ से लिया है। यानी अगर मैंने कोई बिल्डिंग ली है, कोई मशीन ली है, तो बिल्डिंग और मशीन तो भैया तब खरीदूंगा जब मैंने फाइनेंशियल डिसीजन लिया होगा। पहले फाइनेंशियल डिसीजन लूंगा तभी तो इन्वेस्टमेंट डिसीजन की तरफ जाऊंगा।
तो बिल्डिंग मशीन खरीदने के लिए मैंने पैसा किससे उधार लिया? तो या तो मैंने पैसा कहाँ से इकट्ठा किया होगा इन्वेस्टमेंट करने के लिए, या तो पैसा मैंने इकट्ठा किया होगा डेट से, या पैसा मैंने इकट्ठा किया होगा इक्विटी से, डेट प्लस इक्विटी, राइट। इसे मैं बोलता हूँ, इसे ही मैं नाम देता हूँ प्यार से टोटल इन्वेस्टमेंट, है ना, कि टोटल इन्वेस्टमेंट मेरा क्या है, डेट प्लस इक्विटी, और उससे मैंने कितना कमाया, ई बी I T. तो आर ओ आई का फॉर्मूला होता है E B I T upon debt plus equity, कि टोटल पैसा कहां से इकट्ठा किया मैंने मशीनें खरीदने के लिए और उससे कमाया ई बी I T कितना। अब मानो अगर मेरा आर ओ आई है ना, अगर मेरा आर ओ आई हाई है, रिटर्न ऑन इन्वेस्टमेंट हाई है, राइट, प्रॉफिट यानी ई बी I T को अगर मैं अकाउंट्स की भाषा में बोलूँ ना, तो मान लो नलायक को नेट प्रॉफिट लिख लो यार। अगर मेरा नेट प्रॉफिट बहुत हाई है, E B I T P B I T बहुत ज़्यादा है, ठीक है, तो मैं क्या लूँगा, मैं डेट ज़्यादा लूँगा और इक्विटी कम लूँगा। प्रॉफिट इतना सारा है कि प्रॉफिट, अब नलायक को सोचो प्रॉफिट कब आया होगा, मैंने पहले पी एन एल बनाया होगा, पी एन एल बना के यहाँ मैंने नेट प्रॉफिट लिया होगा। अगर भैया नेट प्रॉफिट पीबीआईटी मेरा इतना ज़्यादा है कि मुझे कोई टेंशन ही नहीं है इसमें से, नेट प्रॉफिट में से, है ना, या ठीक है ग्रॉस प्रॉफिट कह दो, चलो यार लो नलायक को ग्रॉस प्रॉफिट लिखते हैं, ठीक है, थोड़ा वरना तुम कंफ्यूज हो जाओगे टर्म में। ग्रॉस प्रॉफिट इतना हाई है मेरा कि ग्रॉस प्रॉफिट में से मैं आराम से, जैसे ऐड था ना सैफ अली खान का, बड़े आराम से बड़े आराम से मैं इंटरेस्ट को पे कर दूंगा, इंटरेस्ट बहुत ही आराम से पे हो जाएगा, टेंशन नहीं लेने का बिल्कुल भी, ठीक है। सर दिख नहीं रहा सर, ओ बड़े बड़े शहरों में छोटी छोटी बातें होती रहती हैं सेनोरिटा, लो, है ना। पी एन एल में मेरा ग्रॉस प्रॉफिट इतना ज़्यादा है कि मैं उसमें से बड़े आराम से इंटरेस्ट पे होगा, इतना ज़्यादा हाई है मेरा ई बी I T. तो भैया जब मेरा ई बी I T बहुत ज़्यादा है, ठीक है, तो मैं डेट की तरफ ज़्यादा जाऊंगा, इक्विटी नहीं लूंगा। रीज़न रीज़न क्या है? रीज़न यही है कि पैसा बहुत सारा है तो सस्ती चीज़ लो डेट, ताकि आसानी से चुका सकें, सस्ता में मिलेगा माल, कोई टेंशन वाली बात नहीं है। समझ में बात चौथी? सर चौथा पॉइंट भी बहुत अच्छे समझ में आ गया है बिना किसी टेंशन के, राइट। फिर आते हैं अगले पॉइंट की तरफ, थोड़ी सी जगह नहीं बची है, ठीक है ना, तो मैं थोड़ा सा पेपर ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए, इको फ्रेंडली एनवायरनमेंट बनाते हुए तुम्हारे साथ, ठीक है, छोटा छोटा करके लिखते हैं। अब अगला पॉइंट क्या आता है, आर ओ आई वाली बात होगी, फिर आता है cost of debt. तो अगला पॉइंट डेट ज़्यादा लेना है या इक्विटी ज़्यादा लेना है, पॉइंट नंबर फाइव पे आते हैं, cost of debt. Other thing remaining constant वाली कहानी हमेशा साथ रहेगी। अब ये बताओ, अगर cost of debt मेरी कम होती है, डेट की कॉस्ट क्या होती है, कम होती है ना, तो मुझे भैया डेट सस्ता होता है, ये तो तुम जानते हो। अगर डेट सस्ता है, डेट की कॉस्ट कम है, अदर थिंग रिमेनिंग कांस्टेंट है, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, तो मैं क्या ज़्यादा लूंगा, मैं डेट ज़्यादा लूंगा, इक्विटी कम लूंगा। ये तो है ना आसान वाली बात होगी। इसके साथ ही मैं थोड़ा सा वाला पॉइंट स्किप कर रहा हूँ, सेवेंथ पॉइंट पे आ रहा हूँ एक, है ना, ताकि एक साथ पढ़ लें। cost of equity है ना, क्या लें, cost of equity बताओ। cost of equity आपको बताइए क्या होती है, cost of equity high होती है, अदर थिंग रिमेनिंग अगर कांस्टेंट है और cost of equity हाई है, ठीक है, तो मैं इक्विटी नहीं लूंगा, मैं डेट लूंगा, क्योंकि डेट क्या मिलेगा मुझे, सस्ता मिलेगा, ठीक है ना, राइट। तो ये ध्यान रखने वाली बात है, ये लिखिए बात, cost of debt यहाँ पढ़ेंगे, cost of equity यहाँ पढ़ेंगे, ठीक है, राइट। ये बात समझ में आ गई हमें। फिर आता भैया अगला पॉइंट, पॉइंट नंबर सिक्स को जो मैं आपको बता रहा हूँ, ये पॉइंट नंबर सिक्स है हमारा टैक्स। ये बड़ा मजेदार पॉइंट है, टैक्स का रेट। अब मैं तुम्हें क्या अज्यूम कर रहा हूँ, मैं अज्यूम कर रहा हूँ टैक्स का रेट हमारे यहाँ हाई है, टैक्स ज़्यादा है। अगर हमारे यहाँ टैक्स ज़्यादा है, हमारे देश में टैक्स का रेट अगर ज़्यादा हो जाए, तो बताओ मुझे डेट ज़्यादा लेना चाहिए, इक्विटी ज़्यादा लेना चाहिए? टैक्स का रेट अगर हमारे यहाँ हाई हो जाता है तो हमें क्या प्रेफर करना चाहिए? कुछ बच्चों की अंतरात्मा चीख चीख के चीख चीख के बोल रही है, सर टैक्स का रेट अगर हमारे देश में हाई हो जाए तो हमें हमें इक्विटी ज़्यादा लेना चाहिए, है कि नहीं बात, राइट, ठीक है। कुछ बच्चे कह रहे हैं डेट ज़्यादा लेना चाहिए। अब कहानी का सार समझे क्या है बात, तो चलो यही चीज़ बताता हूँ मैं आपको, थोड़ा सा समझने वाली बात है, ठीक है। इसको हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट से ही समझेंगे, ध्यान से समझना ये बात, ठीक है, तभी जाएगी तुम्हारे घुटनों तक। अब मान लो ये मेरा नेट प्रॉफिट है, है ना, फिर से एक कलोल का नेट प्रॉफिट रखते हैं। इसके बाद नेट प्रॉफिट पर मुझे क्या देना पड़ता है, नेट प्रॉफिट पर मुझे टैक्स देना है, और टैक्स का रेट है हमारे देश में ज़्यादा, मान लो मैं अज्यूम कर रहा हूँ फिफ्टी परसेंट है। वैसे हमारे देश में टैक्स का रेट कंपनीज के ऊपर ट्वेंटी फाइव या थर्टी परसेंट होता है, बाद में आप पढ़ेंगे, ठीक है। मैं अज्यूम कर रहा हूँ, अज्यूम दिल पे मत ले लेना, मैंने ये अज्यूम किया है, माना है टैक्स का रेट हमारे देश में हाई है पचास परसेंट। तो भैया एक बात बताओ, अगर मैंने नेट प्रॉफिट एक करोड़ कमाया है तो मैंने पचास लाख तो टैक्स में दे दिए भाई। मतलब दिक्कत ये है, मेरी अंतरात्मा चीख चीख के ये बोल रही है जितना मैं कमा रहा हूँ आधा तो सरकार को दे दूंगा, क्यों दे दूं मैं, मेहनत मेरी मजे तुम्हारे, ठीक है। वैसे तो ट्रकों के पीछे हम लिखा देखते हैं मेहनत मेरी रहमत तेरी। अब भैया मेहनत मेरी है ऊपर वाले की, है ना, खुदा की रहमत है, तो मेरी मेहनत पे जब उसकी रहमत है तो रहमत में जो मुझे फल मिल रहा है वो तो मैं खाऊं ना, सरकार खाती है आधा।
तो मेरे अंतरात्मा पता क्या बोलेगी, भाई साहब नेट प्रॉफिट कम ही कमाओ तो ज़्यादा बेटर है। सही कह रहा हूँ भाई साहब, नेट प्रॉफिट कम ही कमा लो। ज़्यादा नेट प्रॉफिट कमाऊंगा, मैं टैक्स की नज़र से बात कर रहा हूँ, नेट मैं अकाउंट्स की नज़र से बात नहीं कर रहा। कभी दिल पिल लो सर ज़्यादा अगर मैं ज़्यादा नहीं कमाऊंगा तो खाऊंगा क्या, नहीं, टैक्स की नज़रों से बात करते हैं हम, है ना, राइट। टैक्स के बारे में और पढ़ेंगे जब आप बड़े हो जाओगे और, है ना, तब बताऊंगा चक्कर क्या है। तो फिलहाल टैक्स की नज़रों से बात करो तो मैं क्या सोचूंगा कि अगर टैक्स ज़्यादा है तो नेट प्रॉफिट कम कमाऊं। अब मुझे बताओ नेट प्रॉफिट कम कैसे कमाऊं, तो पिछले लेक्चर में बताया था ना नेट प्रॉफिट कैसे कम कमाएंगे। अगर मेरा एक्सपेंस ज़्यादा हो, अगर मेरे एक्सपेंसेस ज़्यादा हों तो नेट प्रॉफिट कम आएगा नहीं आएगा। मान लो मेरा सौ करोड़ का टर्नओवर था जिसमें से मेरे एक्सपेंस निन्यानवे थे तो नेट प्रॉफिट एक करोड़ आया। अगर मेरे एक्सपेंस निन्यानवे पॉइंट पाँच हो जाए तो नेट प्रॉफिट से पचास लाख बचेगा। तो अगर एक्सपेंस ज़्यादा होते तो नेट प्रॉफिट कम आता है। अब बताओ एक्सपेंस कैसे ज़्यादा करूं? बिजली का बिल फिक्स है, जबरदस्ती तो है नहीं कि रात को चला के छोड़ जाऊंगा इसी यहाँ, ठंडा ठंडा कूल कूल मिलेगा, है कि नहीं बात। दिवाली बना दूं हर रोज, ऐसा तो होगा नहीं, ठीक है। तो नेट एक्सपेंस कैसे बढ़ाऊं? एक्सपेंस एक तरीके से बढ़ा सकता हूं financial management की नज़रों से, कि एक्सपेंस तभी बढ़ेंगे, है ना, एक्सपेंस तभी बढ़े अगर आप डेट ज़्यादा लो। कुछ बच्चों की अंतरात्मा यही कह रही थी, मैंने पकड़ ली वो बात, डेट ज़्यादा लो। अगर मैं डेट ज़्यादा ले लूँगा, ठीक है, अगर मैं डेट ज़्यादा ले लूँगा तो डेट ज़्यादा लेने से असर क्या होगा, इंटरेस्ट ज़्यादा होगा। इंटरेस्ट ज़्यादा होगा तो इंटरेस्ट कहाँ जाएगा, पी एन एल में जाएगा। डेट ज़्यादा तो इंटरेस्ट ज़्यादा, याद है बच्चे, डेट ज़्यादा तो इंटरेस्ट ज़्यादा, इंटरेस्ट ज़्यादा तो वो पी एन एल में जाएगा, और जब वो इंटरेस्ट पी एन एल में जाएगा तो नेट प्रॉफिट, खर्चा जब बढ़ेगा तो नेट प्रॉफिट डाउन होगा नहीं होगा। तो हमारे देश में अगर, समझना ध्यान से, अगर हमारे देश में टैक्स का रेट ज़्यादा है तो सरकार को टैक्स देने की बजाय, गवर्नमेंट को टैक्स के नाम पर ज़्यादा पैसे देने की बजाय बैंक से लोन लेकर बैंक को ज़्यादा ब्याज दिया जाए, ताकि बैंक वालों को हम खुश रखें ब्याज देकर, और बैंक का ब्याज हमेशा सस्ता होता है, तो सस्ती चीज़ लूंगा और बैंक को ज़्यादा ब्याज दूंगा तो बैंक भी खुश, सस्ते के चक्कर में मैं भी खुश, और सरकार को टैक्स नहीं देना पड़ेगा। समझ में आई बात, राइट, ठीक है। तो एक्सपेंस ज़्यादा होगा तो नेट प्रॉफिट कम होगा, नेट प्रॉफिट कम होगा तो टैक्स कम देना पड़ेगा। तो अगर हमारे देश में टैक्स का रेट ज़्यादा होता है तो सरकार को टैक्स देने की बजाय बैंक का इंटरेस्ट ज़्यादा पे करे, वो ज़्यादा बेटर है। इसलिए अगर टैक्स का रेट हाई है तो मैं डेट ज़्यादा लूँगा, इक्विटी नहीं लूँगा। ये बहुत ही खतरनाक बात है जो बहुत सारे बच्चों को समझ में नहीं आती। अगर आपको फिर से सुनना है तो वीडियो फिर से बैक करें और ध्यान से सुने इस बात को, ठीक है। तो देखो फिर से मैं क्या लिख रहा हूँ, यही चेन चलती है, डेट ज़्यादा तो तो इंटरेस्ट ज़्यादा, इंटरेस्ट ज़्यादा तो नेट प्रॉफिट कम, नेट प्रॉफिट कम तो टैक्स भी कम। ये चेंज जरूर लिखें आप साइड वाले पेज पे बड़ा बड़ा, ठीक है ना। इस बात को बहुत ही अंतरात्मा तक डालें। डेट ज़्यादा तो इंटरेस्ट ज़्यादा, इंटरेस्ट ज़्यादा तो नेट प्रॉफिट कम, नेट प्रॉफिट कम तो टैक्स कम, ठीक है। और टैक्स का रेट अगर ज़्यादा है तो मुझे टैक्स कम देना चाहिए, इसलिए कहा जाता है अगर हमारे देश में टैक्स का रेट ज़्यादा है तो आप डेट प्रेफर करें, इक्विटी प्रेफर ना करें। तो I hope बात समझ में आई होगी। टोटल इसके फोर्टीन पॉइंट्स हैं, सात मैंने आपके साथ डिस्कस कर लिए हैं, आखिरी वाला बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए फिर से इसको ध्यान से लिखें, वीडियो को फिर से बैक करके सुने और इस चेन को ध्यान रखें, राइट। तो हमारा अगर आपके देश में टैक्स का रेट ज़्यादा है तो आप इक्विटी नहीं डेट ज़्यादा प्रेफर करेंगे। तो चलिए, ठीक है ना, मैं आपका दोस्त, बहुत ही प्यारा दोस्त, ठीक है, मिलता हूँ अगले लेक्चर में, ठीक है। तब तक पढ़ते रहिए, सीखते रहिए, आगे बढ़ते रहिए, ठीक है, और मुझे दुआओं में याद रखिए। Ten ten.